असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स उमीद करती हूँ आप सब लोग खेरियत से होंगे आज की वीडियो रॉल नबर स्लिप के रिलेटीड है कि हम अपनी रॉल नबर स्लिप को गर वैटे खुद कैसे डाउनलोड कर सकते हैं चाहे हम किसी भी क्लास के स्टूडेंट है क्या इ्लामा इखब्स अपन उनवर्सटी हमारे गर स्युक्त ने डाउनशल नबर स्लिप भेजीगी या नहीं तो फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बैल एकन को लाग भी प्रेस करें ताकि जो भी न्यू वीडियो हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले हम गूगल ओपन करेंगे सेर्चिंग बार पर AIOU CMS लिखेंगे उसके बाद यह इंटरफेस सामने आएगा यहाँ पर जो सबसे ओपर लिंक है इसको क्लिक करेंगे यह इंटरफेस सामने आया नीचे देखें CMS for continuing student लिखा हुआ है और सबसे नीचे for enrollment के लिंक दिया हुए इस लिंक के ओपर क्लिक करेंगे यह CMS ID आ गई है इसको login करने के लिए हमें user ID और password को टाइप करना है यूनिवस्टी जो है चाहिए fresh student है अगर आप continue है तब भी उन्होंने student के नंबर के उपर वो user ID और password send किया था अगर फिर भी किसी student को नहीं पता चाहिए वो fresh है या continue को उनका user ID और password क्या है तो उसके related already मैंने वीडियो बनाई हुई है उनका link आपको description में मिल जाएगा उसके accordingly आप अपना user ID और password search out करके अपनी CMS ID को login कर सकते है user ID और password को मैंने type कर लिया अब हम sign in करेंगे यह interface सामने आएगा यहाँ पे जो first row में third option है exam and grades इसको click करेंगे इसके बाद my exam schedule के उपर जाएंगे यह interface सामने आया यहाँ पे जो search लिखा है इस पर click करेंगे search के बाद यह interface आया यहाँ पे course भी बता दिये गए है और आके उसका code भी बताया गया है और date भी mention की गई है center भी mention किया गया है इसको हम scroll करेंगे और यह जो लिखा हुआ है ना download roll number slip इसके ओपर click करेंगे तो हमारी roll number slip download हो जाएगी spring 2023 की जो roll number slip अनाउंस हुई है उसमें metric, fa, icon और दरस नजामी classes शामिल है इनके जो exam की date है वो यकम सेप्टमबर है यकम सेप्टमबर से सब की exam स्टार्ट हो रहे हैं इस तरीके से आपने अपनी roll number slip को download करना है चाहे आप किसी भी class के student है metric से लेके master's तक के सब student है अपनी roll number slip को ऐसे ही download करना है दूसरा कुस्तिया ना आ जाता है कि क्या अलामा इकबाल open university घर के पते के ओपर roll number slip भेजती है या नहीं university वैसे सब को भेजती है roll number slip कभी को बार जो होता है ना वो roll number slip लेट आती है या फिर post office से misplace हो जाती है तो इस सुरत में student जो है अपने CMS ID से खुद भी roll number slip यानि के अपना admit card डाउनलोड कर सकता है और उसकी base पे paper देने जा सकता है उसको print करके paper की त्यारी कैसी होनी चाहिए paper को कैसे त्यार करें paper में कितने marks fall student पास होता है paper देते वक्त हमने paper को कैसे attempt करना है कौन-कौन सी चीज़े हमें center में लेके जानी है इन सारे topics के ओपर already videos बनी हुई है उसका link आपको description में मिल जाएगा तो आप description को चेक करें और आप अपने paper की अच्छी से त्यारी करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दें मुझे अपनी दौाओं में लाजमी याद रखें और मेरी भी दौा है अब सब लोगों को कामियाबिय अता करें अल्ला हाफिज